हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं विरद आप लोगों का स्वागत करता हूं selection mentor के इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। और दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि BEO Mains की ये क्लासेस चल रही हैं और इस क्रम में आज हम लोग पढ़ने वाले हैं मौलिक कर्तव्य। ठीक है, संविधान के अंतर्गत अगर देखा जाए तो हम लोग आज यहाँ पर डिस्कशन करने वाले हैं मौलिक कर्तव्य। मौलिक कर्तव्य यानी कि इनको हम बोलेंगे Fundamental Duties. इनको क्या बोलेंगे हम लोग? Fundamental Duties, मौलिक कर्तव्य। तो सेशन को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा आप सभी लोग, शेयर ज़रूर करिएगा, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा हमारे चैनल को। और जो कि प्रीवियस स्लाइड्स में आप लोगों से जो सहायता की उम्मीद की गई है, यदि अगर आप सक्षम हैं तो उस प्रकार की सहायता अवश्य करिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं अपने इस लेक्चर की। और सबसे पहले समझते हैं मौलिक अधिकारों का संवैधानिक प्रावधान किस प्रकार का है या संवैधानिक स्वरूप जो है वो किस प्रकार का है। संवैधानिक, संवैधानिक स्वरूप। अगर हम संवैधानिक स्वरूप की बात करते हैं तो सबसे पहला पॉइंट तो हमको ध्यान रखना है, ये मूल संविधान का भाग नहीं थे। मूल संविधान में, मूल संविधान में, मूल संविधान में शामिल नहीं, शामिल नहीं थे। ठीक है, मूल संविधान का मतलब ये हुआ जो, या आप इसको प्रारंभिक संविधान लिख सकते हैं, प्रारंभिक, प्रारंभिक संविधान में शामिल नहीं थे। यानी संविधान जब हमारा 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को बनकर तैयार हुआ और 26 जनवरी 1950 को जब इसको लागू किया गया तो उस वक्त हमारे पास में Fundamental Duties नहीं थी। यानी कि Fundamental Duties को बाद में जोड़ा गया है। और बाद में कब जोड़ा गया है? बाद में जोड़ा गया है सन 1976 में बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा। तो आपको ध्यान रखना है बयालीसवें संविधान संशोधन, बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 के द्वारा इसे संवैधानिकृत किया गया है। और इसे जोड़ने की जो संस्तुतियां हैं, इसको जोड़ने की जो संस्तुति है, संस्तुति का मतलब रिकमेंडेशंस जो हैं, ये सरदार स्वर्ण सिंह कमेटी के द्वारा की गई थी। सरदार, सरदार स्वर्ण सिंह, सरदार स्वर्ण सिंह कमेटी, सरदार स्वर्ण सिंह कमेटी के द्वारा की गई थी। ध्यान रखेंगे इस, इस पॉइंट का, ये तो बहुत कॉमन सा पॉइंट है क्योंकि आप लोग प्री क्वालिफाई करके आओ तो आशा करते हैं कि इतना तो आप लोगों को मालूम होगा। सरदार स्वर्ण सिंह कमेटी के द्वारा 1976 में संशोधन करके इसको जोड़ा गया था। कहाँ जोड़ा गया है अगर इसकी पोजीशन को देखा जाए तो ये मौलिक अधिकार हैं जिनको, अ, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के बाद, राज्य के नीति निर्देशक तत्व किसमें है? भाग भाग चार में है। कहां पर है? भाग चार में। ये नीति निर्देशक तत्व हैं। लेकिन भाग चार में एक सब क्लॉज बनाया गया या सब पार्ट बनाया गया और सब पार्ट बना करके भाग चार का यानी पार्ट फोर ए, आप इसको क्या कह सकते हैं? पार्ट फोर ए। तो पार्ट फोर ए में इनको रखा गया है। पार्ट फोर में जो आर्टिकल्स थे वो छत्तीस से लेकर के इक्यावन तक थे। तो पार्ट फोर ए में अगर हम आर्टिकल्स की बात करते हैं, अनुच्छेदों की अगर हम बात करें, तो ये पार्ट फोर ए में, पार्ट फोर ए में कहां से कहां तक मिलेंगे आपको? ये मिलेंगे आर्टिकल इक्यावन ए, यानी कि न सिर्फ पार्ट का सब पार्ट बनाया गया बल्कि आर्टिकल 51 का भी सब आर्टिकल 51 ए बना करके इसमें जोड़ा गया। ठीक है, और इसमें भी एक पॉइंट आपको ध्यान रखना है कि शुरुआत में इसमें जो है वो 10 फंडामेंटल राइट थे, लेकिन एक संशोधन और हुआ है, एक संशोधन और हुआ है, छियासीवां संविधान संशोधन, छियासीवां संविधान संशोधन संशोधन अधिनियम वर्ष 2002, वर्ष 2002, इसमें ग्यारहवां ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य जोड़ा गया, मौलिक कर्तव्य कर्तव्य जो है जोड़ा गया। ध्यान रखेंगे ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य कब जोड़ा गया? 2002 में ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य। प्रारंभ में कितने थे? 10 थे। ठीक है, तो ये जो 11 मौलिक कर्तव्य है, तो अब आपसे आपको ध्यान रखना है वर्तमान में मौलिक कर्तव्यों की कुल संख्या कितनी हो गई? वर्तमान में में कुल मौलिक कर्तव्य कितने हो गए? कुल मौलिक कर्तव्य कितने हो गए भाई? कुल मौलिक कर्तव्यों की संख्या हो गई हमारे पास में 11। और ये 11 मौलिक कर्तव्य किस प्रकार के हैं, इनको भी थोड़ा थोड़ा सा समझ लेते हैं। जिसमें सबसे पहला जो मौलिक कर्तव्य है उसमें बताया गया है कि जो संविधान का आपको का आपको पालन करना है और संविधान के आदर्शों और संस्थाओं का पालन करना है। मुख्य रूप से यहाँ पर राष्ट्रध्वज और राष्ट्रगान, राष्ट्रध्वज और राष्ट्रगान, राष्ट्रगान आदि का सम्मान करना। ठीक है, तो राष्ट्र का सम्मान की अपील सबसे पहले करी गई है। दूसरा आपको पॉइंट कहा गया है कि स्वतंत्रता के लिए जो भी राष्ट्रीय संघर्ष हुए हैं, जो भी फ्रीडम के लिए हमारे जो स्ट्रगल्स हैं, उन स्ट्रगल्स को, स्वतंत्रता के आदर्शों को, स्वतंत्रता हेतु आदर्श जो थे उन आदर्शों को क्या करें, उन आदर्शों का स्वतंत्रता हेतु आदर्श का पालन करें, का पालन करें। यानी कि अपने दिल में एक ज्योति जगाए रखें कि हमने बड़ी मुश्किल से आज़ादी पाई है। तीसरा पॉइंट जो हमको मिलता है उसमें राष्ट्र की एकता, अखंडता और संप्रभुता संप्रभुता बनाए रखने की अपील की गई है। इसको संरक्षित करने की अपील की गई है, संरक्षित रखें यानी बनाए रखें। ठीक है। चौथा जो हमारा मौलिक अधिकार है, मौलिक कर्तव्य है, उसमें राष्ट्र की सेवा के लिए तत्पर रहने की बात की गई है। राष्ट्र सेवा के लिए, राष्ट्र सेवा के लिए के लिए तत्पर रहें, तत्पर, राष्ट्र सेवा के लिए तत्पर रहें मतलब जब भी राष्ट्र आपको किसी काम के लिए बुलाए, जब भी राष्ट्रीय सेवा प्रदान करने के लिए आपका आह्वान किया जाए तो आप तैयार रहें, क्योंकि आप अपने राष्ट्र के हिस्से हैं, उसे बचाने की जिम्मेदारी भी आप ही की है। पांचवें की अगर बात करी जाए तो यहाँ पे धार्मिक और भाषाई और क्षेत्रीय विविधताएं हमारे यहाँ हैं। आपको मालूम है धार्मिक विविधता है हमारे यहाँ, भाषा की विविधता है हमारे यहाँ और अलग-अलग क्षेत्रों की विविधता है। तो क्षेत्रीय विविधता से विविधता, क्षेत्रीय विविधता से अलग, क्षेत्रीय विविधता से अलग मतलब इससे ऊपर बढ़ करके, ठीक है, सामंजस्य बनाए रखें, सामंजस्य, भाईचारा है ना, भाईचारा बनाए रखें, बनाए रखें, ये अत्यंत आवश्यक है, सामंजस्य भाईचारा बनाए रखें। और इसी में एक बड़ी ही महत्वपूर्ण बात है जिसको मैं डिफरेंट कलर से मैं लिखना चाहूँगा। इसमें एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात कही गई है और वो महत्वपूर्ण बात ये है कि भाईचारे की भावना ऐसी हो, भाईचारे की, भाईचारे की भावना इस प्रकार हो, इस प्रकार हो कि महिलाओं की, महिलाओं की गरिमा का, गरिमा का सम्मान हो सके, सम्मान हो सके। ठीक है, यानी कॉमन ब्रदरहुड की भावना की यहाँ पर बात करी गई है और कॉमन ब्रदरहुड की भावनाएं जो हैं वो इस तरीके की होनी चाहिए कि जो फीमेल्स हैं जो असुरक्षित कभी-कभी या कई बार महसूस करती हैं, उनको अपने ही राष्ट्र में रहने में असुरक्षा की भावना ना हो, पुरुषवादी विचारधाराएं इस प्रकार की होनी चाहिए। ये अत्यंत इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पर, ये ध्यान रखने की चीज़ है। इसके अलावा अगर हम छठवें कर्तव्य की बात करें तो ये देश की सांस्कृतिक और समृद्धिक जो विरासत है उसको समझने और संरक्षित करने की बात करी गई है। तो सांस्कृतिक विरासतें जो हैं, सांस्कृतिक सांस्कृतिक विरासत, सांस्कृतिक विरासत को क्या करने की बात कही गई है? संरक्षित करने की बात कही गई है, संरक्षित रखें, ठीक है, इसकी बात करी गई है। सातवें अधिकार की अगर हम बात करते हैं, माफ कीजिएगा कर्तव्य की अब आप बात करते हैं, तो जितने भी प्राकृतिक वस्तुएं हैं, प्रकृति जिसमें शामिल है, प्रकृति जो प्रकृति शामिल है, जहां तक प्रकृति में जितने भी संसाधन हैं तो उसको सबको हम प्रकृति के अंतर्गत ही रखेंगे, ठीक है। तो प्रकृति की सहायता करें, की सहायता करें एवं संरक्षण प्रदान करें, संरक्षण प्रदान करें। किस प्रकार से प्रकृति की सहायता और संरक्षण प्रदान करना है? जैसे वन है, झीलें हैं, नदियां हैं, वन्य जीवन है, पर्यावरण है, इसका जो है इसको क्या करें, इसको सुधारें, सुधारें और सुरक्षित रखें, ठीक है, सुरक्षित रखें। इस तरीके से आप प्रकृति की सहायता कर सकते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं आठवां अधिकार हमको क्या मिला गया है, आठवां कर्तव्य हमको क्या दिया गया है। आठवें कर्तव्य में कहा गया है कि वैज्ञानिक मनोवृत्ति रखें, वैज्ञानिक, वैज्ञानिक एवं तार्किक, तार्किक मनोवृत्ति हो, वैज्ञानिक एवं तार्किक मनोवृत्ति होनी चाहिए, जिससे मानवतावादी विकास धारा का विकास हो, ठीक है, जिससे मानव का विकास हो, यानी रूढ़िवादिता को कम अपनाने की बात करी गई है या हटाने की बात करी गई है। वैज्ञानिक एवं तर्कशील जीवन जीने की बात यहाँ पर आशा जो है भारत के द्वारा की जा रही है आप लोगों से। इसके अलावा सार्वजनिक संपत्ति की रक्षा करने की बात करी गई है, सार्वजनिक, सार्वजनिक संपत्ति की, संपत्ति की रक्षा करें, रक्षा करें, उसे दूषित ना करें, ठीक है, हिंसा से दूर रहें, हिंसा से दूर रहें, जहां हिंसा हो रही हो वहां से दूर रहें आप, हिंसा ना फैलाएं, ना फैलने दें। इसके अलावा दसवें में आपसे अपील करी गई है कि व्यक्तिगत और सामूहिक गतिविधियां इस प्रकार से रखें कि देश हमेशा उत्कृष्टता की ओर बढ़े, यानी सामूहिक सहयोग की बात करी गई है, सामूहिक सहयोग जिससे, जिससे राष्ट्र का उत्थान हो, ठीक है, जिससे राष्ट्र का उत्थान हो, ऐसे सामूहिक सहयोग की अपेक्षा करी गई है। राष्ट्र निरंतर नई उपलब्धियां प्राप्त करे, ऐसी उम्मीद करी गई है दसवें में। ये प्रारंभिक दस हमारे पास मौलिक कर्तव्य थे। ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य जो जोड़ा गया है इसमें छह से चौदह वर्ष तक के बच्चे, चौदह वर्ष तक के बच्चों के लिए उनके माता पिता उनके माता पिता या संरक्षक जो भी हैं, ठीक है, अपने बच्चों को, अपने बच्चों को अनिवार्य शिक्षा का उपबंध करें, अनिवार्य शिक्षा का प्रबंध करें। ये कर्तव्य जो है ये माता पिता और उनके संरक्षक के लिए दिए गए हैं। तो इस प्रकार की चीज़ों को यहाँ पर शामिल किया गया। तो मेरे ख्याल से आपको 11 जो मौलिक कर्तव्य हैं वो निश्चित रूप से अच्छी तरीके से समझ में आ गए होंगे, और यही है जो आपका छियासीवें संविधान संशोधन द्वारा 2002 में जोड़ा गया था। ठीक है, ध्यान रखना है। ये जो पॉइंट आपको मिलेगा ये आपको फंडामेंटल राइट में भी मिलेगा, ये आपको डीपीएसपी में भी मिलेगा, और ये आपको Fundamental Duties में भी मिलेगा। यानी आप समझ सकते हैं कि बच्चों की शिक्षा कितना अनिवार्य विषय है। अब अगर हम यहाँ पे मौलिक कर्तव्यों के महत्व की बात करते हैं कि मौलिक कर्तव्यों का क्या महत्व है, क्यों मौलिक कर्तव्य इंपॉर्टेंट हैं, तो उनके कुछ महत्वों के ऊपर भी चर्चा करी जाए तो हमें सबसे पहले तो समझ में आना चाहिए कि मौलिक कर्तव्य हैं क्या, इसको जरा यहाँ पे समझते हैं। देखिए, एक था फंडामेंटल राइट, मौलिक अधिकार। ये अधिकार थे, किनके अधिकार हैं? किनके अधिकार हैं? नागरिकों के। अब ये नागरिकों के जो अधिकार हैं ये दिए किसने हैं? ये दिए किसने हैं? ये दिए हैं संविधान ने। अगर हम संविधान को एक व्यक्ति मान लें तो इस संविधान ने अपने देश में रह रहे लोगों या नागरिकों को कुछ अधिकार दिए हैं, कुछ अधिकार दिए हैं, यानी उसका मानना है कि अधिकार यहाँ के लोगों के होने चाहिए। तो क्योंकि संविधान ने स्वतः ये अधिकार हमें दिए हैं, इसका मतलब ये संविधान ने अपना कर्तव्य पूरा किया है। बताइए हाँ या नहीं? कर्तव्य है। इस संविधान का कर्तव्य था कि वो अपने नागरिकों को कुछ अधिकार दें, तो जो अधिकार दिए हैं वो नागरिकों के फंडामेंटल राइट हो गए। बात समझ में आ रही है? ये आपका संविधान है और ये आप हैं, तो इस संविधान ने आपको कुछ अधिकार दिए हैं, ये आपके मौलिक अधिकार हो गए। और संविधान ने इतना कहा है कि अगर आपको ये ना मिले तो आप न्यायालय चले जाइए। न्यायालय यानी मैं तो दे रहा हूं, अगर कोई भी ना करे तो आप न्यायालय चले जाइए, आपको वापस मिल जाएगा अधिकार। सिमिलरली संविधान किस देश का है? भारत का है। यानी ये भारत जो है संविधान के माध्यम से अपने मौलिक कर्तव्यों को पूरा कर रहा है और मौलिक कर्तव्यों को पूरा करते हुए आपके मौलिक अधिकार आपको दे रहा है। इसी प्रकार से इसके बदले में इन्हीं नागरिकों से, यही जो नागरिक हैं यहाँ पर जिनको मौलिक अधिकार मिला हुआ है, इन्हीं मौलिक अधिकारों का, इन्हीं व्यक्तियों का, जैसे भारत का कर्तव्य था कि वो नागरिकों को अधिकार दे, उसी प्रकार से नागरिकों का कर्तव्य है कि वो भारत को कुछ अधिकार दे।
यानी हमारा भी कुछ कर्तव्य है। हमारा जो कर्तव्य है वो किसका अधिकार है? ये भारत का मौलिक अधिकार है, ये भारत का मौलिक अधिकार है। यानी हमारे देश का ये मौलिक अधिकार है कि उसके राष्ट्रध्वज का सम्मान हो, होना चाहिए कि नहीं? जैसे हम, जैसे इसने जो है हमें अधिकार दिया है, मौलिक कर्तव्यों में हमें अधिकार दिया गया है कि हम आर्टिकल 21 क्या है? आर्टिकल 21 हमें अपनी गरिमापूर्ण जीवन जीने का अधिकार देता है। उसी प्रकार से तो भारत भी चाहता है कि हमें हमारी गरिमापूर्ण जीवन मिले और उसके गरिमापूर्ण जीवन में उसके जो राष्ट्रीय चिन्ह है, राष्ट्रीय स्मारक हैं, राष्ट्रध्वज है, राष्ट्रगान है, इन सब का सम्मान हो। तो ये भारत के जो वास्तविक रूप में नागरिकों के मौलिक कर्तव्य जो हैं, नागरिकों के मौलिक कर्तव्य जो हैं वो हमारे राष्ट्र के मौलिक अधिकार हैं। अगर हम अपने कर्तव्यों को पूरा नहीं करते हैं तो इसका मतलब ये है कि कहीं ना कहीं हम भारत को उसके अधिकार से वंचित करते हैं। इसके बदले में भारत भी आपको किन अधिकारों से, कुछ अधिकारों से जब वंचित करेगा तो आपको कैसा लगेगा, इसका एहसास जरूर करिए। और इसलिए भारत के मौलिक कर्तव्यों को, भारत के प्रति अपने मौलिक कर्तव्यों को समझिए। तो मौलिक कर्तव्य क्या है, उनका महत्व क्या है, ये स्पष्ट पूरी तरीके से आपको इस उदाहरण में हो गया होगा। उदाहरण नहीं समझ में आया है फिर से देखिए, फिर से समझिए, ठीक है। इसके अलावा ये नागरिकों के मार्गदर्शक के रूप में कार्य करता है, नागरिकों के, नागरिकों के मार्गदर्शक के रूप में कार्य करता है। मार्गदर्शक कौन? Fundamental duty. इसके अलावा ये सामाजिक सौहार्द को बढ़ाने की, सामाजिक सौहार्द जो है उसको बढ़ाने के लिए अपील करता है। इसके अलावा लोकतंत्र की भावना को बनाए रखने की अपील करता है, सामाजिक न्याय की बात करता है, बंधुता की बात करता है, समानता की बात करता है हमारा मौलिक अधिकार, मौलिक कर्तव्य। तो इस प्रकार से अगर देखा जाए तो मौलिक कर्तव्य जो हैं वो अत्यंत महत्वपूर्ण हैं। हालाँकि मौलिक कर्तव्य भी, मौलिक कर्तव्य भी, मौलिक कर्तव्य भी डीपीएसपी की भांति, डीपीएसपी की भांति न्यायालय में, न्यायालय, न्यायालय में वाद योग्य नहीं है, वाद योग्य नहीं है। हालाँकि मौलिक कर्तव्यों के कुछ नियमों का कानूनीकरण जरूर किया गया है, जैसे राष्ट्रध्वज का सम्मान करना, महिलाओं की गरिमा को बनाए रखना, राष्ट्र के जो सार्वजनिक संपत्ति है उसका हित रखना, संरक्षित रखना, इसके पीछे कानून भी बनाए गए, पर्यावरण का संरक्षण, इसके लिए कानून भी बनाए गए हैं। लेकिन आप उन कानून का, का हवाला देते हुए तो आप न्यायालय में प्रवर्तनीय करा सकते हैं उसे, लेकिन उन्हीं सब चीज़ों को आ, मौलिक कर्तव्यों का हवाला देते हुए आप न्यायालय में प्रवर्तनीय या वादयोग्य नहीं कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि मौलिक कर्तव्य भी सलाहकारी हैं।
और मैंने आपको बताया जो चीजें सलाहकारी होंगी उसको न्यायालय में वाद योग्य नहीं माना जा सकता। लेकिन जो भी चीजें सलाहकारी होती हैं, अगर उन सलाह को अगर आप नहीं मानेंगे तो न्यायालय भले आपको सजा ना दे, लेकिन संबंधित तत्व आपको जरूर सजा देते हैं। जैसे एक सरकार होने के नाते अगर आप डीपीएसपी का पालन नहीं करेंगे तो जनता आपको सजा देगी। एक जनता होने के नाते आप मौलिक कर्तव्यों का पालन नहीं करेंगे तो संविधान और भविष्य जो है आपका, आपके देश का, वो आपको सजा देगा। एक दिन आपका जब भारत गुलाम बनेगा तो स्वतः आप गुलाम हो जाएंगे और उस समय आपसे भारत पूछेगा कि मुझे गुलाम किसने बनाया और तुम गुलाम क्यों बने, तो आपका आंसर यही होगा कि आपने अपने उस समय मौलिक कर्तव्यों का पालन नहीं किया जिस समय आपको करना चाहिए था। ठीक है, तो इसलिए मौलिक कर्तव्यों का पालन मौलिक अधिकारों से बढ़कर करना चाहिए, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। ठीक, तो ये सब चीज़ें थी आपके मौलिक कर्तव्य में। इस प्रकार के प्रश्न पूछे जा सकते थे, वो मैंने आपको यहाँ पर क्लियर कर दिए, सारी चीज़ें आपको समझा दी। आशा करते हैं कि आपको ये लेक्चर समझ में आया होगा। समझ में आया है तो आप इसे लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और साथ ही साथ जिस प्रकार की सहायता से सहायता की आपसे उम्मीद की गई है आप उसे आशा करते हैं ज़रूर पूरा करेंगे। उसी उम्मीद के साथ मुलाकात करते हैं अगले लेक्चर में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।